हेलो एवरीवन, आज है सेकंड अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए दो ऐसे शेयर्स के बारे में जो सरकारी शेयर है। पहला NBCC पचास रुपये का है और एनसीसी ये पचासी रुपए के आसपास है और ये एक सरकारी शेयर नहीं प्राइवेट शेयर है और ये राकेश झुनझुनवाला का मनपसंद शेयर है। बड़ी क्वांटिटी उनकी इस शेयर में देखने को मिल रही है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि NBCC और एनसीसी दोनों ही शेयर्स में खरीदारी करने का क्या ये सही मौका है कि नहीं, और जिन लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पर खरीदारी करके रखी है उनको क्या करना चाहिए, उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। उसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि दोनों में से कौन सा शेयर सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो शुरुआत करते हैं NBCC इंडिया के साथ। पचास रुपए का शेयर, डेढ़ परसेंट की गिरावट है। एक महीने में अगर हम देखें तो छह परसेंट की गिरावट आप देखो यहाँ पर देखने को मिली है। पचपन रुपए से लगातार टूट रहा था, अड़तालीस के करीब पहुंचा, वापस उछल गया। लेकिन एक साल में अगर देखें तो पिछले एक साल में 119 परसेंट का ग्रोथ है। अब देखिए, तेजी बनने के बाद एक बड़ी गिरावट आई, लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ी रैली आई, फिर टूटा, फिर तेजी आई, फिर टूटा। नीचे के लेवल पर बाइंग के मौके यहां पर बनते हैं और बनेंगे। देखा जाए मिड कैप शेयर है, 9,200 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, 43 लाख के अराउंड का इसका वॉल्यूम ट्रेड है। शेयर होल्डिंग की मैं बात करूँ तो 61.75% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 2.91% की होल्डिंग एफ आई, 3.29% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया सबसे बड़े प्रमोटर है, सरकारी कंपनी है, जाहिर सी बात है उन्हीं के पास सबसे ज़्यादा होंगे, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और एलआईसी यहाँ पर हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है 6.55% की होल्डिंग के साथ और 13% का डिविडेंड पे कर रहा है। पिछले साल इन्होंने नवंबर महीने में ये डिविडेंड पे किया था। NBCC टेक्निकल रेटिंग अच्छी नहीं है, गिरावट के संकेत है, कोरोना की थर्ड वेव कहीं ना कहीं एक डर पैदा कर रही है। According to money control user 74% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 22% लोग बेचने की बात करें, 4% लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत देते हुए नजर आ रहे हैं। रेवेन्यू की बात करें तो लगातार टूटे हैं 2019 और 20 में, और हालांकि ये एक्सपेक्टेड था खास करके 2020 में, क्योंकि कोरोना की वजह से कहीं ना कहीं लॉकडाउन की वजह से काम जो था वो रुका हुआ था, अटका हुआ था। प्रॉफिट की मैं बात करूं तो प्रॉफिट 400 करोड़ के आसपास पहुंचा था, बाद में 99 करोड़ तक पहुंचा, लेकिन 2021 में प्रॉफिट 236 करोड़ का है, जो कि काफ़ी बेहतर है। NBCC देखा जाए तो डेफिनेटली बैंक एफडी से अच्छा रिटर्न दिया ही है, अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर नहीं है, खरीदने का अभी भी मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और ना ही कोई रेड फ्लैग्स नजर आ रहे हैं।
पी रेशियो देखें तो 41 का है, जबकि सेक्टर पी 57 का है। तो डेफिनेटली उसके सेक्टर पी से काफ़ी नीचे लेवल पर ट्रेड कर ही रहा है। देखिए NBCC में एक चीज़ हमेशा कहता हूँ कि मुझे ये शेयर पसंद आता है, लेकिन पचास रुपये के नीचे मिले तो ही मैं यहाँ पर बाइंग करना पसंद करूँगा और मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए कैरी करूँगा, लॉन्ग टर्म के लिए। रीज़न ये कि देखिए वैल्यू अनलॉकिंग अभी भी यहाँ पर बाकी है, आने वाले समय में शायद और अच्छी वैल्यू अनलॉक हो सकती है। और दूसरे इंफ्रा के शेयर्स हैं वो अच्छा प्रदर्शन अभी भी आने वाले समय में कर सकते हैं। बहुत सारे कामकाज जो अटके हुए हैं उसको बहुत जल्दी पूरा किया जाएगा। और भैया इंफ्रा जो है, इंफ्रा जो शेयर, इंफ्रा के जो शेयर्स हैं डेफिनेटली तेज़ी बनने के चांसेस ज़रूर है वहाँ पर। लेकिन NBCC को अगर मैं एनसीसी से कंपेयर करूँ तो देखिए 86 रुपीज़ का शेयर है ये। एक महीने में अगर हम देखें तो एक महीने में साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है। लगातार 96 रुपीज़ से टूट रहा है, 85 तक पहुंचा, वापस थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई लेकिन वापस टूट गया। एक साल में अगर हम देखें तो एक साल में 200 परसेंट का ग्रोथ है ऑलमोस्ट। 29 रुपीज़ का शेयर निन्यानवे का हाई बनाया, वापस टूट गया, वापस तेज़ी बनाई और तकरीबन पिचानवे के करीब पहुंचा, वापस टूट रहा है ये और थोड़ी और गिरावट यहाँ पर देखने को मिल सकती है। लेकिन मिड कैप शेयर तो ये भी है, 5415 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। एनएसई में देखें तो 27 लाख के अराउंड का इसका वॉल्यूम ट्रेड है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो 19.68% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 13.40% की होल्डिंग एफआईएस, 12.02% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है। और यहाँ पर आप देखिए हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर में झुनझुनवाला है भाई साहब, 10.94% की होल्डिंग है उनके पास और डिविडेंड पेइंग शेयर है, 10% का डिविडेंड पे कर रहा है, मतलब 20 पैसा पर शेयर डिविडेंड पे कर रहा है। टेक्निकल रेटिंग इसकी भी अच्छी नहीं है, गिरावट के संकेत यहाँ पर भी बने हुए हैं। लेकिन जो टारगेट इसके बताए जा रहे हैं ब्रोकरेज फर्म के द्वारा वो सौ रुपए के आसपास बताए जा रहे हैं। 94% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं अकॉर्डिंग टू मनी कंट्रोल, 6% लोग यहाँ पर बेचने की बात कर रहे हैं। और यहाँ पर हम बात करेंगे रेवेन्यू की, तकरीबन 13,000 करोड़ के रेवेन्यू यहाँ पर 2019 में थे, लेकिन यहाँ पर भी पिछले दो सालों में रेवेन्यू में गिरावट आई है। प्रॉफिट की मैं बात करूँ तो प्रॉफिट में भी गिरावट आई है, 575 करोड़ का प्रॉफिट 280 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि मेरे हिसाब से उतना अच्छा नहीं लेकिन उतना बुरा भी नहीं। लेकिन अच्छी बात यहाँ पर यह है कि 93% एनालिस्ट यहाँ पर खरीदने की सलाह तो दे ही रहे, लेकिन काफ़ी सस्ते पी के ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा है। इसका जो पी रेशो है वो 20 का है, जबकि सेक्टर पी 57 है। ठीक है, NBCC का पी रेशो 41 है और एनसीसी का पी रेशो है 20, मतलब आधे पी के ऊपर ट्रेड कर रहा है कंपेयर टू NBCC.
तो डेफिनेटली NCC का अपर हैंड है। अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूँ, सस्तेपन की बात करूँ, तो इसका वैल्यूएशन है, इसकी जो करंट प्राइस है वो इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है। हालांकि अच्छा रिटर्न इसने भी नहीं दिया है लॉन्गर टर्म में, क्योंकि देखा जाए तो ये वो शेयर है जो एक बड़ी रफ्तार के बाद गिरावट लेता है और एक गिरावट के बाद बड़ी रफ्तार यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। चार्ट अगर आप देखें तो यही इंडिकेशन आपको देखने को मिल रहे हैं। एक और चीज़ है डिविडेंड पेइंग, मतलब अच्छा डिविडेंड पे नहीं करे, खरीदने का अभी भी सही वक्त है, क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और कोई भी रेड फ्लैग्स नज़र नहीं आ रहे हैं। अब हम यहाँ पर एक और चीज़ के बारे में बात करें कि NCC और NBCC दोनों में से बेहतर कौन है। तो अगर मैं पी रेशियो की बात करूँ तो डेफिनेटली, और बाकी सब चीज़ों की भी बात करें तो बेहतर तो NCC ही यहाँ पर नज़र आ रहा है। कंपेयर करेंगे दोनों को तो NCC ज़्यादा बेहतर पोजीशन में है कंपेयर टू NBCC। लेकिन मुझे दोनों ही शेयर पसंद आते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, और मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर NBCC आपको पचास रुपये के नीचे मिले खरीदारी कर सकते हैं, और NCC, NCC आपको अस्सी रुपये के नीचे मिले तो भी आप यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं। लेकिन हाँ, किसी एक प्राइस पर बहुत सारे शेयर्स मत खरीदना, टुकड़ों में खरीदारी करो। ये सोच के खरीदारी करो कि थोड़ी सी भी गिरावट आएगी तो थोड़ी और क्वांटिटी आपको ऐड करके चलना पड़ेगा। देखिए मार्केट जो है ना वो काफ़ी हायर पोजीशन के ऊपर ट्रेड कर रहा है, और कभी भी अगर बेयर्स भारी पड़ते हैं तो उस चीज़ को भी हमें समझना है। पैसा थोड़ा बचा के चलना चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है। थोड़ी बहुत क्वांटिटी खरीद सकते हो, बाकी की क्वांटिटी आप ये मान के चलिए कि अगर थोड़ा सा करेक्शन आता है तो मैं उस लेवल पर ऐड करूंगा। देखिए मार्केट में जब भी गिरावट आएगी खरीदारी के मौके बनेंगे, इस चीज़ को याद रखिए। और डेफिनेटली दोनों ही कंपनियां बेहतर है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि ये आपको एक ही प्राइस रेंज में अटका के रखे, लॉन्ग टर्म में तेज़ी यहाँ पर ज़रूर देखने को मिलेगी। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो NBCC मेरी, में मेरी तब की बाइंग रिकमेंडेशन है यहाँ पर, जब ये शेयर पिछली बार कोरोना काल में सोलह सत्रह रुपये तक चला गया था। और NCC में मेरी तब की रिकमेंडेशन है जब ये कोरोना काल में बहुत नीचे था, ऑलमोस्ट ये बीस बाईस के ऊपर था, तब से मेरी बाइंग की यहाँ पर रिकमेंडेशन है। तो नज़र रखिए दोनों ही कंपनियों के ऊपर, और वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NBCC और NCC दोनों में से आपको कौन सा शेयर पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.